हेलो बच्चों, आपका हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए ऐटग्रेडअभ्यासपुस्तिका विषय-गणित लेके आए हैं, जो कक्षा-6वीं का है। इसके अंतर्गत आज आपको हम अध्याय 10 क्षेत्रमिति बताएंगे। क्षेत्रमिति क्या कहलाती है इसके बारे में बताएंगे। इसके 10 प्रश्न जो दिए हैं आपके ऐटग्रेडअभ्यासपुस्तिका के, वो दस दसों प्रश्नों को हम आपको समझाएंगे। ठीक है बच्चों, सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या है हमारा अध्याय 10 क्षेत्रमिति। क्षेत्रमिति का पहला प्रश्न दिया हुआ है, एक ऐसी दूरी जो रेखाखंडों के साथ साथ कोष्टक में दिया अर्थात परिसीमा के अनुदिश, कोष्टक बंद, यानी कि क्या कहा, साथ साथ रेखाओं खंडों के साथ साथ चलते हुए एक बंद आकृति बनाती है, बंद आकृति बनाती है, क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर होगा एक ऐसी दूरी जो रेखाखंडों के साथ साथ चलते हुए एक बंद आकृति बनाती है परिमाप कहलाती है। क्या कहलाती है? परिमाप कहलाती है। इसका उत्तर परिमाप होगा। इस प्रश्न को समझना है और तो आप अपनी गणित पुस्तक कक्षा 6 की पृष्ठ क्रमांक 221, 222 देख सकते हैं। नेक्स्ट इसका अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 7। प्रश्न नंबर 7 क्या कह रहा है, ऐसी आकृतियां जिन जिसकी सभी भुजाएं और कोण बराबर हो क्या कहलाती हैं? ऐसी आकृतियां जिसकी सभी भुजाएं और कोण बराबर हो क्या कहलाती हैं? तो ऐसी आकृतियां क्या कहलाती हैं? बंद सम आकृतियां कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? बंद सम आकृतियां कहलाती हैं। और, और कौन सी आकृति होती है ये बंद सम आकृतियां? जैसे आपका समबाहु त्रिभुज है, वर्ग है, तो ये <coughs> क्या है, बंद सम आकृतियां कहलाती हैं। आप इस प्रश्न के भी उत्तर को अपने पाठ्यपुस्तक के पृष्ठ क्रमांक 226, 226, 227 में देख सकते हैं। उसमें यह इसका वो दिया हुआ है कि क्या है बंद सम आकृतियाँ। तो एक वर्ग और समबाहु त्रिभुज समबंध आकृतियाँ। ये उदाहरण में आप बता सकते हैं कि कौन सी आकृतियाँ बंद सम आकृतियाँ हैं, समबाहु त्रिभुज और वर्ग, ये क्या है, बंद सम आकृतियां हैं। इस प्रकार आपका प्रश्न क्रमांक 2 समाप्त हुआ। इस प्रकार देखिए प्रश्न क्रमांक 3, निम्न आकृति का परिमाप ज्ञात करो। ये आकृति बनी हुई है, इस आकृति का आपको क्या ज्ञात करना है, परिमाप। इस आकृति का नाम दिया है ए बी सी डी, जिसमें ए बी बराबर 10 सेंटीमीटर दिया है, बी सी बराबर 5 सेंटीमीटर, सी डी बराबर 10 सेंटीमीटर और डी ए बराबर दिया है 5 सेंटीमीटर। और इसमें देखिए दो भुजाएं, ये 5 सेंटीमीटर ए डी और बी सी बराबर हैं और ए बी और डी सी कैसी हैं, बराबर हैं। जब ये बंद बराबर सामने सामने की भुजाएं बराबर हैं तो ये आकृति कौन सी आकृति कहलाएगी, आयत कहलाएगी। जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं वो क्या कहलाती है, आयत कहलाता है। और अब हमें क्या कहा, इसका परिमाप ज्ञात करना है। तो परिमाप यानी परिमाप क्या होता है, किसी भी आकृति का परिमाप ज्ञात करना है तो उसकी जो चारों भुजाएं हैं उसका योग क्या कहलाता है, परिमाप कहलाता है। तो हम कैसे हल करेंगे, देखिए, देखते हैं आगे। यदि आप इस प्रश्न को समझना चाहते हैं और ऐसे अन्य प्रश्नों को हल करना चाहते हैं तो आप अपनी गणित पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक 223, 224, 225, 226 में इसे देख सकते हैं और इसके जैसे अन्य प्रश्न वहाँ पे दिए हैं। ठीक है, परिमाप बराबर लिख देंगे आप। परि, हल कैसे लिखेंगे? परिमाप, परिमाप बराबर चारों भुजाओं का योग। अब चारों भुजाएं कौन सी, देखिए ये A B, B C, C D और डी, इनका योग कर दिए तो ये लिख दिए हमने ए बी धन बी सी धन सी डी धन डी ए। अब ए बी का मान कितना है? ए बी का मान 10 सेंटीमीटर, तो 10 सेंटीमीटर लिख दिए। बी सी का मान कितना है? 5 सेंटीमीटर, बी सी का मान 5 सेंटीमीटर। फिर डी सी का मान कितना है? 10 सेंटीमीटर और डी ए का मान कितना है? 5 सेंटीमीटर। तो इस प्रकार हमने इनके मान लिख दिए सभी भुजाओं का और योग कर देंगे। 10 में 5 जोड़े 15, 15 में 10 जोड़े 25, 25 में 5 जोड़े 30, तो ये क्या आ गया? 30 सेंटीमीटर। अतः आकृति का परिमाप क्या हो गया? आखिरी में लिख देंगे आप, अतः आकृति का परिमाप 30 सेंटीमीटर है। इस प्रकार आपका ये प्रश्न क्रमांक कौन सा था? प्रश्न क्रमांक 3 यहाँ पे हल हुआ। किसी भी आकृति का आपको परिमाप ज्ञात करना करता है तो उनकी चारों भुजाओं का योग कर दीजिए, आपको उसका परिमाप मालूम हो जाएगा। अब इसके बाद प्रश्न नंबर 4 देखिए। प्रश्न नंबर 4 क्या कह रहा है? बंद आकृतियों द्वारा घेरे गए तल के परिमाण को क्या कहते हैं? बंद आकृतियों द्वारा घेरे गए तल के परिमाण को क्या कहते हैं? आप इस प्रश्न की समझ के लिए आप अपने पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक 231, 232 को देख सकते हैं, उसमें इसका बारे में बताया गया है। 231, 232 में जो बंद आकृति है। तो देखिए अब यहाँ पे हमने इसको क्या उत्तर बताया है। बंद आकृतियों द्वारा घेरे गए तल के परिमाण को क्षेत्रफल कहते हैं। जो बंद आकृति के अंदर का जो तल होता है या जो क्षेत्र होता है उसे क्या कहते हैं? क्षेत्रफल कहते हैं। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर 4 यहाँ पे समाप्त हुआ। इसके बाद प्रश्न नंबर 5 देखिए। प्रश्न नंबर 5 क्या है? नीचे कुछ आयतों की भुजाओं की मापें दी गई, इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे एक डिब्बा बना है, इसमें 3 खंड बना दिया है, एक लंबाई, चौड़ाई और क्षेत्रफल दिया है। देखो यहाँ पे एक पहले खंड में दिया है 3 सेंटीमीटर लंबाई दिया है और चौड़ाई 5 सेंटीमीटर दिया है। तो क्षेत्रफल क्या होगा? तो जब आयत का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? लंबाई गुणित चौड़ाई। आयत के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? लंबाई गुणित चौड़ाई। तो हम लंबाई का चौड़ाई में गुणा कर देंगे तो क्या मालूम हो जाएगा? क्षेत्रफल। देखो 3 का 5 में गुणा किए तो तीन पाँच पंद्रह, और सेंटीमीटर का सेंटीमीटर में गुणा किए तो सेंटीमीटर का वर्ग। तो 3 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर लंबाई चौड़ाई दी तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? 15 वर्ग सेंटीमीटर। इसी प्रकार सेकंड में दिया 6 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर, तो 6 का 8 में गुणा किए छः आठ अड़तालीस वर्ग सेंटीमीटर। तो क्या हो गया इसका क्षेत्रफल? तो आपको क्या मालूम होना चाहिए? आयत के क्षेत्रफल का सूत्र। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? लंबाई गुणित चौड़ाई।
लंबाई का चौड़ाई में गुणाई गुणा कर देंगे तो आपको क्षेत्रफल मालूम हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने इसको हल करके नीचे बताए हैं। और इस प्रश्न को की समझ के लिए और अपनी गणित कक्षा छः पृष्ठ क्रमांक दो सौ पैंतीस को देख सकते हैं। देखिए इसको हमने हल करके बताया, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणित चौड़ाई। लंबाई कितनी? तीन सेंटीमीटर और चौड़ाई पाँच सेंटीमीटर। तीन सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर गुणा की तो पंद्रह वर्ग सेंटीमीटर। क्षेत्रफल कभी भी वर्ग सेंटीमीटर में होता है। फिर इसी का दूसरा नंबर को हल करके बताया, देखिए दूसरे नंबर का आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणित चौड़ाई, इसकी लंबाई कितनी? छः सेंटीमीटर और चौड़ाई कितनी? आठ सेंटीमीटर। तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? लंबाई का चौड़ाई में गुणा किए छः आठ अड़तालीस वर्ग सेंटीमीटर। इस प्रकार हम क्षेत्रफल आयत का निकाल सकते हैं। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः भी बिल्कुल इसी प्रकार है जैसे हमने प्रश्न नंबर पाँच को हल किए थे। नीचे कुछ वर्गों की एक भुजा की लंबाई दी गई है, उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आपको क्या मालूम होना चाहिए? वर्ग के क्षेत्रफल का सूत्र। वर्ग के क्षेत्रफल का सूत्र होता है भुजा का वर्ग, क्योंकि वर्ग की चारों भुजाएं कैसी होती हैं? बराबर होती हैं, समान होती हैं। तो वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र क्या हो गया? भुजा का वर्ग, यानी भुजा क्या दी? सात सेंटीमीटर, सात का वर्ग क्या हो गया? उनचास वर्ग सेंटीमीटर। इसी प्रकार इसको नौ सेंटीमीटर दिया है तो नौ का वर्ग क्या हो गया? इक्यासी वर्ग सेंटीमीटर। तो इस प्रकार आप जो यहाँ पे जो भुजा दी, एक भुजा उसका क्षेत्रफल निकाल लिए, दूसरी भुजा दी उसका क्षेत्रफल निकाल लिए। किसका क्षेत्रफल निकालने का? वर्ग का। अब इसको हल कैसे करेंगे? देखिए यहाँ पे हमने हल किए हैं, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का वर्ग। भुजा कितनी है? सात, सात का वर्ग, सात का वर्ग कितना हो गया? उनचास वर्ग सेंटीमीटर। फिर दूसरा नौ सेंटीमीटर दिए भुजा, तो फिर वर्ग का क्षेत्रफल सूत्र लगाए तो भुजा का वर्ग, भुजा कितनी? नौ, नौ का वर्ग, नौ का वर्ग कितना हो गया? इक्यासी वर्ग सेंटीमीटर। इस प्रकार से आप वर्ग का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। बस आपको ये याद रखना है वर्ग के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, भुजा का वर्ग, और वर्ग का परिमाप का सूत्र क्या होता है, चार गुणित भुजा। इसी प्रकार आयत का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, लंबाई गुणित चौड़ाई, और आयत का परिमाप क्या होता है, दो कोष्टक में लंबाई धन चौड़ाई। ये चारों सूत्र आपको अनिवार्य रूप से याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात क्या कहा है, एक समपंचभुज का परिमाप 200 सेंटीमीटर है, प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। प्रश्न क्या कह रहा है, फिर से पढ़िए, एक सम पंचभुज का परिमाप 200 सेंटीमीटर है, प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। सम समान पंच यानी पांच भुजा वाला जो एक आकृति बनी है उसका परिमाप दिया है 200 सेंटीमीटर और हमको भुजा की लंबाई ज्ञात करना तो हम क्या करेंगे, एक सम पंचभुज का परिमाप लिखेंगे बराबर 200 सेंटीमीटर और उसका सूत्र क्या हो जाएगा, पाँच गुणित भुजा।
कितनी भुजाएँ? पाँच भुजाएँ हैं, इसलिए पाँच का गुणा की चार भुजा रहती चार का बराबर दो सौ। अब क्या कि पाँच गुणित में है तो ये पक्षांतरों के भाग में गया, पाँच का भाग दो सौ में दिए तो कितने बार गया? चालीस बार। तो भुजा क्या आ गई हमारी ये चालीस सेंटीमीटर। इस प्रकार हमारा प्रश्न नंबर सात हल हो गया। इसके बाद अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ क्या है? एक आयताकार गत्ते का क्षेत्रफल चालीस वर्ग सेंटीमीटर है, इसकी लंबाई दस सेंटीमीटर, गत्ते की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। क्योंकि हमें आयत का क्षेत्रफल दिया, आयताकार गत्ते का क्षेत्रफल दिया है और लंबाई दी है, तो हम आयताकार गत्ते के क्षेत्रफल के सूत्र से उसकी चौड़ाई ज्ञात कर सकते हैं। कैसे ज्ञात करेंगे देखिए, यहाँ लिख देंगे आयताकार गत्ते का क्षेत्रफल कितना है चालीस वर्ग सेंटीमीटर। आयताकार गत्ता है आयत के क्षेत्रफल सूत्र क्या हो गया? लंबाई गुणित चौड़ाई बराबर चालीस। लंबाई कितनी? दस गुणित चौड़ाई बराबर चालीस। दस गुणा में है, इसे पक्षांतर करके ले जाएंगे तो चालीस के भाग में आ जाएगा, चालीस भागित दस। तो चौड़ाई बराबर क्या आ गया? चालीस भागित दस। दस का भाग चालीस में कितने बार जाएगा? चार बार। तो चौड़ाई बराबर कितनी आ गई? चार सेंटीमीटर। इस प्रकार आपका प्रश्न क्रमांक आठ जो था उसमें आपको आयताकार गत्ते की चौड़ाई ज्ञात करने को कहा था, तो उस आयताकार गत्ते की चौड़ाई कितनी हो जाएगी? चार सेंटीमीटर। इस प्रकार प्रश्न नंबर आठ यहाँ पर समाप्त हुआ। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ में दिया एक धागे का टुकड़ा साठ सेंटीमीटर लंबाई का है, प्रत्येक भुजा की लंबाई क्या होगी यदि धागे से बनाया जाता है? देखो आप, एक धागा है, कितना लंबा है वो? साठ सेंटीमीटर। उस धागे से हम क्या कर रहे हैं? उस धागे से वर्ग बना रहे हैं और नंबर में समबाहु त्रिभुज बना रहे हैं और एक समपंचभुज बना रहे हैं। तो ये क्या कहला जाएगा? धागा क्या कहलाएगा? वर्ग का परिमाप, समबाहु त्रिभुज का परिमाप और समपंचभुज का परिमाप कहलाएगा। तो हम इनका क्या निकाल लेंगे? परिमाप। परिमाप से हमें क्या मालूम हो जाएगा? धा क्या मालूम हो जाएगा? भुजा की लंबाई मालूम। तो इसी प्रकार वर्ग का परिमाप का सूत्र लगाएंगे। वर्ग का परिमाप कितना हो जाएगा? साठ सेंटीमीटर। जो साठ सेंटीमीटर पूरे धागे की लंबाई, तो क्या कहलाएगा? वर्ग का परिमाप कहलाएगा। वर्ग का परिमाप का सूत्र होता है चार गुणित भुजा बराबर साठ से साठ। तो भुजा बराबर क्या हो जाएगा? चार भागित तो चले गया, साठ भागित चार। तो भुजा बराबर चार का भाग साठ में देंगे, कितने बार जाएगा? पंद्रह सेंटीमीटर। इस प्रकार वर्ग की भुजा आ गई पंद्रह सेंटीमीटर। फिर समबाहु त्रिभुज की निकालना है, तो समबाहु त्रिभुज की क्या परिमाप का सूत्र क्या होगा? ये भी साठ सेंटीमीटर है परिमाप, तो इसका सूत्र क्या होगा? तीन गुणित भुजा बराबर साठ, तीन का भाग साठ में देंगे तो बीस सेंटीमीटर आ जाएगा। समपंचभुज का परिमाप बराबर ये साठ दिया है, तो इसमें पाँच, इसका परिमाप का सूत्र क्या हो जाएगा? पाँच गुणित भुजा बराबर साठ, पाँच का भाग साठ में दे दीजिए, कितना आ जाएगा? बारह। इस प्रकार से आपने जो आकृति बन रही थी उस धागे से वर्ग, समबाहु त्रिभुज और समपंचभुज, तो उनकी भुजा की लंबाई मालूम हो। वर्ग की भुजा की लंबाई कितनी हो गई? पंद्रह। समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई कितनी हो गई? बीस सेंटीमीटर। और समपंचभुज के परिमाप को क्या हो गई? बारह सेंटीमीटर। इस प्रकार से आपका प्रश्न नंबर कौन सा यहाँ पे हल हो गया? प्रश्न नंबर नौ यहाँ पे हल हो गया। अब अब इसके बाद आपका प्रश्न क्रमांक दस आता है। प्रश्न क्रमांक दस क्या कह रहा है? एक टाइल्स की माप छः सेंटीमीटर दस सेंटीमीटर है। एक क्षेत्र को पूर्णतः ढकने के लिए ऐसी कितनी टाइलों टाइलों की आवश्यकता होगी जिसकी लंबाई और चौड़ाई क्रमशः है? इसमें दो प्रश्न दिए, एक दिया अ और ब। अ में दिया एक सौ चौवालीस सेंटीमीटर और ब में दिया सौ, ओ सॉरी, एक सौ चौवालीस लंबाई और चौड़ाई कितनी? सौ सेंटीमीटर। ब में दिया है लंबाई सत्तर सेंटीमीटर, चौड़ाई छत्तीस सेंटीमीटर। तो इसको हम कैसे करेंगे? सबसे पहले जो आयताकार टाइल्स का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। आयताकार टाइल्स का क्षेत्रफल है ना, आयत के क्षेत्रफल सूत्र लंबाई गुणित चौड़ाई, उसकी लंबाई छः सेंटीमीटर है और चौड़ाई दस सेंटीमीटर, इन दोनों गुणा कर दिए, छः का दस सेंटीमीटर में गुणा की तो क्या हो गया? साठ वर्ग सेंटीमीटर। अब अ नंबर को हल करते हैं। हमने टाइल्स का क्षेत्रफल तो निकाल लिया, अब आयताकार क्षेत्र का क्षेत्रफल दिया यहाँ पे, तो उसकी लंबाई और चौड़ाई दिया तो उसकी लंबाई गुणित चौड़ाई कर देंगे, लंबाई का चौड़ाई में गुणा करेंगे, एक सौ चौवालीस लंबाई है और चौड़ाई कितनी सौ, इन दोनों गुणा किए तो हमने क्या आ जाएगा, चौदह हज़ार चार सौ वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा। ये किसके आ गई, आयताकार क्षेत्र का क्षेत्रफल। अब आवश्यक टाइल्सों की आवश्यकता है तो कितनी होगी, जो चौदह हज़ार चार सौ उसमें साठ का भाग दे देंगे तो हमें क्या मालूम हो जाएगा कितनी टाइल्सों की आवश्यकता है, किसके लिए, एक सौ चौवालीस सेंटीमीटर और सौ सेंटीमीटर लंबाई के के क्षेत्र के लिए। तो ठीक है, ये कितना आ जाएगा, दो सौ चालीस टाइल्स आ जाएगा, शून्य शून्य काटे, फिर छः का भाग चौदह सौ चालीस में दी तो कितने बार गया, दो सौ चालीस बार। ठीक है, अब देखिए इसके बाद ब नंबर, ब नंबर में उसी प्रकार उसकी लंबाई चौड़ाई दी हुई है, लंबाई सत्तर सेंटीमीटर चौड़ाई छत्तीस सेंटीमीटर, इन दोनों का गुणा कर दी तो आपको क्या मालूम हो गया, आयताकार क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना आ गया, दो हज़ार पाँच सौ बीस वर्ग सेंटीमीटर। अब इसमें आवश्यक टाइल्सों की संख्या तो ये दो हज़ार पाँच सौ बीस में किसका भाग दे देंगे, साठ का, शून्य से शून्य कट गया और छः का भाग दो सौ बावन देंगे तो कितने बार जाएगा, बयालीस बार। तो इस प्रकार आवश्यक टाइल्स की संख्या कितनी हो जाएगी, बयालीस हो जाएगी। तो अ में कितनी लगेगी, अ वाले में जिसका लंबाई एक सौ चौवालीस और चौड़ाई सौ सेंटीमीटर, तो उसमें दो सौ चालीस टाइल्स लगेंगी। और ब में क्या है, दस सत्तर सेंटीमीटर और छत्तीस सेंटीमीटर लंबाई चौड़ाई वाले हैं तो उसमें कितनी टाइल्स लगेंगी, बयालीस टाइल्स लगेंगी। इस प्रकार ये आपका प्रश्न नंबर दस यहाँ पे समाप्त हुआ। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अन्य ग्रुप में शेयर कीजिए। ठीक है।